आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे, एग्जाम वाइज भी और ऐसे भी। तो हम बात करेंगे चाइना और भारत। देखिए, भारत के चाइना ने भले ही Hypersonic क्रूज मिसाइल को टेस्ट तो नहीं किया, लेकिन हाँ उसकी तरफ कदम बढ़ा दिया है। टारगेट मिस हो गया था, लेकिन अमेरिका, रशिया, फ्रांस, भारत, पूरी दुनिया के कान खड़े कर दिए। बोला कि अरे बाप रे बाप, ये तो खतरनाक दिशा में जा रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, भारत के पास अग्नि है। देखिए, वैसे तो मिसाइल, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ये सब बहुत खतरनाक है, होना नहीं चाहिए। ये तो डिस्ट्रक्शन वेपन्स है, बस एक डेटोनेशन, एक न्यूक्लियर बम फटा तो पूरी दुनिया गई, हम सब मर जाएंगे। और ये पूरी दुनिया को पता है, लेकिन एक दूसरे की रक्षा करने के लिए, मतलब अपनी रक्षा करने के लिए एक दूसरे से ये सब खतरनाक weapons, weapons of mass destruction बनाए जाते हैं। तो हम बात करेंगे दोस्तों अग्नि फाइव मिसाइल और चाइना की Hypersonic missile. ICBM क्या होती है? देखिए, एक होती है surface to surface. Surface to surface missile का मतलब यह होता है कि टारगेट सरफेस पे है और मिसाइल भी सरफेस से छोड़ी गई है। फिर surface to air, target surface पे, मतलब, अ, मिसाइल छोड़ी सरफेस से गई है और टारगेट एयर में है, हवा में। फिर एयर टू एयर, वही हवा में उड़ा देंगे। दूसरी, चौथी होती है ICBM, intercontinental ballistic missile. एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पर वार कर देगी ये, यानी कि इसकी रेंज बहुत ज्यादा होती है। अभी दोस्तों पिछले महीने की ही खबर थी कि चाइना ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत के खिलाफ आपत्ति जताई थी कि Agni five intercontinental ballistic missile का जो प्रोजेक्ट है, अपकमिंग टेस्ट है, वो खतरनाक है। यूएनएससी रेजोल्यूशन 1172 इशू किया गया था जब भारत ने 1998 न्यूक्लियर टेस्ट कर लिया था, भारत एक न्यूक्लियर नेशन हो गया था। तो हम बात करेंगे दोस्तों, चलिए, तो भारत ने अग्नि फाइव मिसाइल को surface to surface ballistic missile इसको टेस्ट भी कर लिया, सक्सेसफुली टेस्ट किया है, और ये हमारे लिए बहुत ही ज्यादा खुशी की बात है। तो भाई देखो, अगर अग्नि फाइव मिसाइल की बात करें तो ये सबसे ज्यादा advanced surface to surface missile है और ये भारत ने खुद बनाई है, इंडिजीनियसली बिल्ट। हमने इस मिसाइल को खुद बनाया है। थ्री स्टेज सॉलिड फ्यूल्ड है, सत्रह मीटर लंबी मिसाइल है ये, और आप समझिए कि डेढ़ टन तक ये न्यूक्लियर वॉरहेड ले जा सकती है। भाई मिसाइल का काम क्या होता है? मिसाइल का काम यही होता है ना कि न्यूक्लियर वॉरहेड को ले जाना, आगे जो टुप्पी नहीं लगी रहती है उसमें आप न्यूक्लियर वेपन लगा दीजिए, पेलोड लगा दीजिए, जहां पे जाना होगा वहीं वो ले जाएगी। ये चीज है।
चाइना ने भी अपनी Hypersonic missile को टेस्ट कर लिया है। दोस्तों, मैंने अपना एक नया चैनल बनाया है Siddhant Agnihotri के नाम से। यहाँ पे मैं व्लॉग्स डालता हूँ, थोड़े ऑफ बीट वीडियोस डालता हूँ, आप लोगों से जो इंटरेक्ट करता हूँ वो सब डालूँगा मैं। तो कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, तो आप इसको जरूर फॉलो करें। तो अग्नि फाइव, जैसा कि मैंने बताया कि भारत की long range surface to surface ballistic missile है। ये 5000 किलोमीटर, याद रखिएगा, वन मतलब हजार, टू मतलब दो हजार, तीन, तीन हजार, चार, चार हजार, पांच, पांच हजार, पांच हजार किलोमीटर तक ये मार सकती है। याद रखिएगा कि पूरा का पूरा चाइना ही ऐसे हमारी रेंज में आ जाएगा, लेकिन जो मिसाइल की रेंज होती है ना, वो देश जानबूझ के कम बताते हैं। एक्चुअल में मिसाइल की रेंज ज्यादा होती है। मिसाइल की रेंज और न्यूक्लियर वेपन्स ये जानबूझ के कम बताए जाते हैं। एक्सपर्ट्स का मानना है कि भाई इस मिसाइल की रेंज 5000 नहीं है, 8000 किलोमीटर तक है। यानी कि चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भारत, ये पूरा एशिया जो है, भारत कहीं पे भी इनफैक्ट एशिया के बाहर भी वार कर सकता है इससे। तो पूरा का पूरा entire China within the missile target range है। पंद्रह मतलब डेढ़ टन, पंद्रह हजार किलोग्राम, एक टन में हजार किलो होते हैं, पंद्रह हजार किलोग्राम तक का ये वॉरहेड ले जा सकती है। और लॉन्चिंग वेट कितना था? पचास हजार किलोग्राम का। यानी कि अभी देश की सबसे तगड़ी मिसाइल अग्नि फाइव मिसाइल है। और ये फायर एंड फॉरगेट मिसाइल है, यानी कि एक बार आपने छोड़ दी तो आप इसको कंट्रोल नहीं कर सकते, तो इसको बहुत ही सोच समझ के छोड़नी है। एक बार ये निकल गई तो अग्नि फाइव को आप कंट्रोल नहीं कर सकते, फिर वो टारगेट पे जाके ही मानेगी। It can not be stopped. हाँ, इसको एक तरीके से इंटरसेप्टर मिसाइल से, यानी कि दूसरी मिसाइल को आप छोड़ दे इसकी तरफ, खत्म कर दे हवा में ही, तब हो सकता है ऐसा। तो ये आप देख सकते हैं, ये stage one, stage two, stage three. तो मैंने बताया ना कि it's a three stage solid fuelled missile. तो भारत, मतलब ये चाइना, रशिया, ये सब इनकी रेंज में है। तो इसको टेस्ट फायर किया गया था अब्दुल कलाम आइलैंड, उड़ीसा। रेंज इसकी वही पचपन सौ से आठ हजार किलोमीटर तक है। वेट इसका पचास हजार किलोग्राम है। स्पीड इसकी चौबीस मैश है। स्पीड बेसिकली वही स्पीड ऑफ साउंड। देखिए मैश नंबर बेसिकली ये स्पीड दिखाता है, ये एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी है जो कि आपको एक तरीके से स्पीड दिखाएगा, मतलब with respect to the speed of sound. अगर मैश नंबर वन से ज्यादा हुआ तो इसका मतलब ये है कि स्पीड ऑफ जो ऑब्जेक्ट है वो it approaches the speed of sound, ठीक है ना, मतलब ज्यादा हुआ अगर एक से, तो यानी कि चौबीस मैश नंबर यानी कि स्पीड ऑफ साउंड से ये ज्यादा है, राइट। तो लेंथ इसकी साढ़े सत्रह मीटर के करीब है। न्यूक्लियर वॉरहेड पंद्रह हजार किलोग्राम तक का ये ले जा सकती है। ये आप अग्नि वन देख सकते हैं, ये हमने 2012 में टेस्ट किया था, इसकी 700 किलोमीटर की रेंज है। अग्नि टू 2000 किलोमीटर, तीन साढ़े तीन सौ मैंने बताया ना, वो नाम के हिसाब से ही होता है, चार, चार हजार किलोमीटर तक, और ये अग्नि फाइव है पांच हजार से आठ हजार किलोमीटर तक ये जा सकती है। तो बड़ी इंपॉर्टेंट भाई मिसाइल है ये। और चाइना ने इस पर काफी ज्यादा आपत्ति भी जताई थी कि ऐसे कैसे भारत टेस्ट कर रहा है। Integrated guided missile development programme है IGMDP, doctor APJ Abdul Kalam, missile man of India, Agni missile, Prithvi missile, इन्हीं की ही देन है। इन्होंने ही ये प्रोजेक्ट शुरू किया था और आईजीएमडीपी एपीजे अब्दुल कलाम की ही देन है, ताकि मिसाइल टेक्नोलॉजी में भारत आत्मनिर्भर बन जाए। इसीलिए एपीजे अब्दुल कलाम का इतिहास ऋणी रहेगा, इन्होंने जो हमारे लिए किया है। उन्नीस सौ तिरासी में आईजीएमडीपी लॉन्च किया गया था और मार्च 2012 में जब हमने अग्नि फर्स्ट मिसाइल बनाई तब ये कंप्लीट हुआ है। पांच मिसाइल है, Patna, P A T N A, Prithvi, Agni, Trishul, Nag, Akash, Patna, ऐसे आप याद रख सकते हैं। इसको इस प्रोग्राम के तहत डेवलप किया जा रहा है। अग्नि क्लास ऑफ मिसाइल्स की बात करें तो वही है कि ये भारत की न्यूक्लियर लॉन्च कैपेबिलिटी है। जो न्यूक्लियर मिसाइल है, आप इन मिसाइल से, मतलब ये न्यूक्लियर मिसाइल, आप न्यूक्लियर वॉरहेड इसके आगे रख सकते हैं और इसको छोड़ सकते हैं। तो भारत ने 1983 में आईजीएमडीपी बना और 1989 में अग्नि सीरीज टेस्ट करना शुरू कर दिया और 2012 में हमको, हमने पहला टेस्ट किया। ये चीज है। अब उस समय America, Soviet Union, China, France, Israel, मतलब अभी इनके पास आईआरबीएम टेक्नोलॉजी है। फिर नॉर्थ कोरिया और यूके के पास भी आईसीबीएम टेक्नोलॉजी है। भारत के लिए इंपॉर्टेंस ज्यादा है क्योंकि देखिए भारत की जो न्यूक्लियर पॉलिसी है, आपको पता है कि नो फर्स्ट यूज हमारी, हम पहले हमला नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी अगल बगल वाले देश जिस तरीके से अग्रेसिव हो रहे, स्पेशली चाइना, पाकिस्तान, तो भारत को इस तरीके की मिसाइल बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। अग्नि फाइव एक कैनिस्टराइज्ड मिसाइल है। कैनिस्टराइज्ड बहुत ही शानदार शब्द है। इसका मतलब यही है कि मिसाइल को आप रोड, रेलवे प्लेटफॉर्म से भी लॉन्च कर सकते हैं। आप कहीं से भी इस मिसाइल को लैंड बेस्ड और रेल बेस्ड हर जगह से इसको लॉन्च किया जा सकता है। तो इसको कहीं पे भी आप डिप्लॉय कर सकते हैं और इसको क्विकर पेस बहुत जल्दी लॉन्च किया जा सकता है। ठीक है, तो ये चीज है। तो आईसीबीएम टेक्नोलॉजी ज्यादा लोगों के पास है नहीं, मतलब ज्यादा देशों के पास है नहीं। इसी के तहत जब भारत ने अपना न्यूक्लियर टेस्ट शुरू पूरा किया था 1998 में, तो United Nation Security Council resolution 1172 लाया गया था कि अब जो न्यूक्लियर वेपन भारत टेस्ट कर रहा है, जो न्यूक्लियर डेवलपमेंट प्रोग्राम है, उसको रोका जा सके और अब वेपनाइजेशन की तरफ नहीं जाएगा। अब चाइना यही बोलता है कि भारत को यह टेस्ट करने नहीं दिया जा सकता क्योंकि यह रेजोल्यूशन के खिलाफ जाता है, भारत का मिसाइल प्रोग्राम रेजोल्यूशन के खिलाफ जाता है। वाह भाई वाह, चाइना जितनी हो सके बदतमीजी करे, लेकिन हम कुछ भी ना करें। चाइना पाकिस्तान को यूरेनियम दे रहा है ताकि पाकिस्तान जो है वो बढ़िया वेपन्स बना सके, और हमको हमसे एक्सपेक्ट कर रहा है कि हम शांत बैठे, तो ऐसा तो होगा नहीं। ये तो बात हुई अग्नि फाइव की, आपने अग्नि फाइव देख ली। अब हम बात करते हैं Hypersonic ग्लाइड व्हीकल जो चाइना ने टेस्ट किया है। तो ये दोस्तों इस पे मैंने लेक्चर भी लिया था, ये चाइना ने टेस्ट किया था और ये इससे पूरी दुनिया चौंक गई कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है, ये हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी इनके पास आई कहां से। हाइपरसोनिक समझते हैं ना कि जिसकी स्पीड साउंड से चार से पांच गुना ज्यादा हो। साउंड की स्पीड लगभग 332 मीटर पर सेकंड की होती है, लाइट की स्पीड three into ten to power eight. इसीलिए आप देखते हैं ना पटाखे पहले हमको दिखते हैं, उसकी थोड़ी देर मतलब कुछ सेकंड बाद आवाज आती है, वो इसीलिए क्योंकि लाइट की स्पीड ज्यादा होती है साउंड की स्पीड से। तो ये चीज है। तो हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल की बात करें तो चाइना ने इसको टेस्ट किया है। अब टेस्ट इसका फेल हुआ इन द सेंस कि अपना टारगेट दो डजन माइल से ये चूक गया, लेकिन टेस्ट तो कर लिया। चाइना ने इसको कैसे टेस्ट किया है? ये जो मिसाइल है ये धरती के चक्कर काटती है, पहले जाएगी धरती के चक्कर काटेगी और समझिए पांच से पच्चीस गुना ज्यादा speed of sound, hypersonic technology है ना ये, तो पांच से पच्चीस गुना ज्यादा स्पीड ऑफ साउंड के इतनी तेजी से चक्कर काटेगी और उसके बाद ये अपने टारगेट को हिट करेगी। तो ये न्यूक्लियर पेलोड और बाकी जो भी वेपन्स होते हैं खतरनाक उसको कैरी कर सकती है और कहीं पे भी इसको टारगेट किया जा सकता है। जैसे भारत तो खाली चाइना को टारगेट कर सकता है, मान लो अमेरिका से दुश्मनी होगी तो उसको टारगेट नहीं कर सकता, लेकिन ये तो ऊपर जा रही है, ये तो धरती के चक्कर काट रही है, तो कहीं पे भी किसी भी जगह इसको लगाया जा सकता है और मारा जा सकता है। अमेरिका, रशिया, चाइना, ये तीन देश जो हैं, भारत और फ्रांस भी ये हाइपरसोनिक मिसाइल को टेस्ट कर रहे हैं। तो भारत के लिए खतरनाक है, बहुत ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि चाइना जो है और अभी रिसेंटली रिलेशन जो है जैसे स्टैंड ऑफ हमारा हुआ है वो अच्छे नहीं रहे। ऊपर से अमेरिका और चाइना की राइवलरी भी लगातार बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो वही चीज है, ये पांच गुना ज्यादा है, मतलब फाइव और मोर टाइम्स दी मैश और स्पीड ऑफ साउंड, ये चीज है। तो इसको रेडार भी ट्रैक नहीं कर सकता। आमतौर पे रेडियो वेव छोड़ी जाती है, कोई भी सॉलिड ऑब्जेक्ट आया उससे टकरा के रेडियो वेव वापस आएंगी, यानी कि भाई ऑब्जेक्ट आ रहा है। तो मुश्किल है क्योंकि ये मिसाइल बहुत ऊपर जाती है। या तो देखिए रेडार की एक लिमिट होती है, एक रेंज होती है, या तो आप उसके ऊपर उड़ो या उसके नीचे उड़ो। तो ये ऊपर जाएंगी, इतनी ऊपर जाएंगी कि रेडार इसको डिटेक्ट ही नहीं कर सकता। और ये प्रेडिक्टेबल आर्क जो कि रेडार को चाहिए उसको फॉलो ही नहीं करती है। स्पीड इतनी ज्यादा है, इतनी ज्यादा है कि आप इसको डिटेक्ट ही नहीं कर सकते। ये आप देख सकते हैं ना, ये लिमिट है रेडार की, इतनी लिमिट है, लेकिन ये मिसाइल यहां से लॉन्च होगी और ये ऊपर जाएगी, लोअर अर्थ ऑर्बिट में ये घूमती रहती है। तो इसीलिए आप इसको टारगेट नहीं कर सकते, मुश्किल रहता है।
ये पहले एटमॉस्फेयर में जाएगी और उसके बाद टारगेट पे छोड़ा जाएगा इसे। ज्यादातर जो हाइपरसोनिक व्हीकल्स है वो स्क्रैमजेट टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं। अब स्क्रैमजेट टेक्नोलॉजी क्या है, हम इस पर इतना नहीं जाते हैं, ये चीज है, काफी कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी है। बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल में फर्क क्या होता है, इसको भी हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए बैलिस्टिक मिसाइल आपने देना, जैसे आईसीबीएम है, ये हमारी बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है ना। बैलिस्टिक मिसाइल जो होती है वो प्रोजेक्टाइल मोशन फॉलो करती है, ठीक है ना। ये है प्रोजेक्टाइल मोशन आपका। ये हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल भी, ये भी बैलिस्टिक की मिसाइल है, ठीक है। तो ये इस तरीके का मोशन जो है वो फॉलो करती है, प्रोजेक्टाइल मोशन है, ठीक है। और इसकी जो ट्रेजेक्टरी है वो डिपेंड करती है एयर पे, ग्रेविटी पे, कोरियोलिस फोर्स पे जो बाहर की तरफ लगती है, है ना। क्रूज मिसाइल की बात करें तो स्ट्रेट ट्रेजेक्टरी है, ये स्ट्रेट जाएगी क्रूज मिसाइल। ये बैलिस्टिक ज्यादा खतरनाक होती है क्योंकि वो ऊपर से मारेंगी ना। उसके बाद ये अर्थ एटमॉस्फेयर को छोड़ देती है और उसके बाद वापस आती है। बैलिस्टिक मिसाइल की बात करें, जैसे हाइपरसोनिक मिसाइल करती है। क्रूज मिसाइल की बात करें तो अर्थ एटमॉस्फेयर के विद इन। बैलिस्टिक मिसाइल क्योंकि एटमॉस्फेयर को छोड़ देंगी तो जाहिर सी बात है लॉन्ग रेंज रहेंगी ही रहेंगी। 300 से लेकर 12000 किलोमीटर तक इतनी बड़ी हो सकती है, ये शॉर्ट रेंजेस हो सकती है, होती है क्रूज मिसाइल। वो आपने देखा होगा ना कि जब क्रूज मिसाइल का सबसे बेस्ट एग्जांपल मूवीज में नहीं दिखाते हैं कि जब प्लेन जाता है, वो फाइटर पायलट जाता है तो मिसाइल छोड़ता है, वो वो क्रूज मिसाइल है। तो पृथ्वी, पृथ्वी टू, अग्नि, धनुष मिसाइल, ये सब आपकी बैलिस्टिक मिसाइल है। ब्रह्मोस मिसाइल आपकी क्रूज मिसाइल है। तो ये चीज है। तो भारत भी ऐसा नहीं है, भारत भी हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी जो है वो टेस्ट कर रहा है। Yes, both DRDO and ISRO they are developing it, और बहुत जल्द हम इसको भी टेस्ट करेंगे। सिर्फ चाइना के पास ये टेक्नोलॉजी नहीं है। ये मिसाइल जो है ये अपने ट्रैक को, टारगेट को भी चेंज कर सकती है, ऐसा है। जैसे ये जा रही है और अगर टारगेट दूसरा हुआ तो ये इनको, इनको कंट्रोल किया जा सकता है। दे आर मैन्यूवरेबल, मैन्यूवर कर सकते हैं आप, जो कि अग्नि के साथ नहीं, अग्नि के साथ फायर एंड फॉरगेट है, आपने एक बार छोड़ दिया रुकेगा नहीं। इसको आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं, एक रिमोट कंट्रोल टाइप, ये चीज है। तो जैसा कि मैंने बताया, China, America, Russia, they all are working, और फ्रांस और भारत भी इस पे काम कर रहे हैं। तो हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी का डुअल यूज है। सबसे पहले नॉन मिलिट्री पर्पस के लिए भी यूज हो सकती है, जैसे स्पेस लॉन्च, स्पेस क्राफ्ट। एक बार किसी भी देश के पास ये हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी आ गई, उसके इरादे बदल जाते हैं, इट्स इंटेंशन कैन चेंज, क्योंकि फिर भाई वो उसका अपर हैंड हो जाएगा ना, फिर वो बोलेगा कि ज्यादा बकवास मत करो, हाइपरसोनिक मार देंगे।
तो अमेरिका को भी चाइना ने पीछे छोड़ दिया है अगर हाइपरसोनिक कैपेबिलिटी की बात करें तो। भाई ये वही स्पुतनिक मूवमेंट है। स्पुतनिक मूवमेंट क्या था? रशिया पहला बना था ना, स्पेस पे गया था, उसके बाद एक स्पेस रेस शुरू हो गई थी अमेरिका और रशिया के बीच में। अब चाइना पहला बना है जिसने हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी को टेस्ट कर लिया, तो डेफिनेटली अमेरिका का दिमाग खराब हो गया या इसने कैसे पहले टेस्ट कर लिया। और चाइना खतरनाक है क्योंकि चाइना अमेरिका की राइवलरी बढ़ती जा रही है, ये चीज है। और याद रखिएगा Hypersonic missile ना आपको वार्निंग भी नहीं मिलती है, एक देश को पता भी नहीं चलेगा, उससे पहले उस पर हमला हो जाएगा। तो यही मेन कंसर्न्स है कि अगर कोई भी ये टेक्नोलॉजी खतरनाक है ना, अगर जैसे चाइना ने इसको एस्टैब्लिश कर लिया तो पूरे न्यूक्लियर देश सब इसको बनाने में लग जाएंगे, जल्दी बनाओ जल्दी बनाओ जल्दी बनाओ, तो ये खतरनाक हो जाएगा। अल्टीमेटली हमको न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट करना है, न्यूक्लियर आर्मामेंट नहीं करना है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ।